तो स्वागत है आपका एक और नई वीडियो में। दोस्तों, सोमवार 24 अप्रैल से राजस्थान में महंगाई राहत_कैंप शुरू हो रहे हैं, जहां पर आपको मिनिमम पेंशन हज़ार रुपये करवाने के लिए रजिस्ट्रेशन करवाना होगा। जिनकी भी पेंशन साढ़े सात सौ और पाँच सौ आ रही है उन्हें कैंप में जाकर रजिस्ट्रेशन करवाना होगा, तब उनको जो है हज़ार रुपये पेंशन मिलना शुरू हो जाएगी। अब कुछ लोगों का सवाल था कि जो लोग नहीं जा सकते, खासकर जो विकलांग लोग, जो सत्तर अस्सी परसेंट विकलांग हैं, वो कैंप में नहीं जा सकते, या जो बुज़ुर्ग लोग हैं जो कैंप में नहीं जा सकते, उनका रजिस्ट्रेशन कैसे होगा। आज की वीडियो में हम मैं आपको बताऊंगा कि आप बिना कैंप में जाए, अगर आप कैंप में नहीं जा सकते तो आप रजिस्ट्रेशन कैसे करवा सकते हैं। तो मैं आपको बता दूं कि राजस्थान सरकार ने जो है मिनिमम पेंशन हज़ार रुपये कर दिया। अब जो भी विकलांग थे जिनकी साढ़े सात सौ पेंशन आ रही थी, जो भी बुजुर्ग हैं जिनकी पाँच सौ पेंशन आ रही थी, सभी की जो है सरकार हज़ार रुपये पेंशन देने जा रही है। लेकिन उसके लिए सरकार ने कहा है कि महंगाई_राहत_कैंप में आपको आना है, अपना जन आधार कार्ड लेकर आना है, रजिस्ट्रेशन करवाना अनिवार्य है। तो मैं आपको बता दूं, सरकार द्वारा जो एक ऑफिशियल गाइडलाइन जारी की गई है कैंप के लिए, उसमें एक पॉइंट दिया गया है कि कैंप के दौरान लाभार्थी परिवार के जन आधार कार्ड में सम्मिलित कोई भी सदस्य उपस्थित होकर निर्धारित योजनाओं के अंतर्गत रजिस्ट्रेशन करवा सकता है। इसके लिए लाभार्थी को स्वयं आने की आवश्यकता नहीं है। अगर इसका मतलब है अगर आप नहीं जा सकते कि लाभार्थी जो है उसे स्वयं आने की आवश्यकता नहीं है, किसी कारणवश आप नहीं जा सकते, चाहे विकलांग हो चाहे बुजुर्ग हो, तो आपके परिवार में आपके जन आधार कार्ड में जो भी सदस्य जुड़ा हुआ है वो आपका डॉक्यूमेंट्स ले जाएगा और वहाँ पर रजिस्ट्रेशन करवा सकता है। खासकर विकलांग लोगों का वो अपना जन आधार कार्ड दे दें, अपने परिवार के किसी भी सदस्य को अपने डॉक्यूमेंट्स देख दे, वहाँ पर रजिस्ट्रेशन करवा सकता है और जो है ओटीपी के माध्यम से उनके मोबाइल पर सूचना भेज दी जाएगी। तो ये एक इंपॉर्टेंट खबर थी कि जो बुजुर्ग या कोई विकलांग जो अपनी पेंशन बढ़वाने के लिए कैंप में नहीं जा सकता, उसके परिवार का कोई भी सदस्य वहां जाकर रजिस्ट्रेशन करवा सकता है उसके डॉक्यूमेंट्स ले जाके। वीडियो को एक लाइक ज़रूर कीजिए।